Hello my friends, welcome to my channel gardening at home. और आज का जो वीडियो है ना, बहुत ही स्पेशल होने वाला है, क्योंकि हमारा mansoon बिल्कुल स्टार्ट हो गया है और /जुलाई_अगस्त में हम लगाने वाले हैं अपनी विंटर प्लांट्स की बहुत सारी कटिंग्स। तो आज मैं आप लोगों से ऐसे विंटर प्लांट्स की लिस्ट शेयर करने वाली हूँ जिसको आप बिल्कुल /जुलाई_अगस्त में लगा सकते हैं और अपने आगे आने वाले विंटर्स को बहुत ही खूबसूरत बना सकते हैं। तो देखिए सामने आपको दिख रहे हैं हमारे बहुत ही खूबसूरत से क्रिसेंथेमम जो हमारे विंटर को बहुत ही खूबसूरत बनाते हैं। तो लिस्ट में सबसे पहला नाम हमारे क्रिसेंथेमम्स का ही आता है और बिल्कुल अभी से आप इनकी कटिंग्स लगाना शुरू कर दीजिए। /जुलाई_अगस्त से इनकी कटिंग्स जब हम लगाएंगे तो इनकी पिंचिंग और, अ, बिल्कुल इनको हमें बार-बार पिंच करना होता है इन्हें घना बनाने के लिए और इनसे ज़्यादा फूल पाने के लिए बहुत सारी, अ, चीज़ें करनी होती हैं, जो धीरे-धीरे मैं आप लोगों से वीडियो शेयर करती रहूँगी। और इनकी कटिंग्स कैसे लगानी है वो भी मैं आप लोगों से शेयर करूँगी बिल्कुल आगे आने वाले वीडियोज़ में। तो लिस्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा लंबी तो नहीं है, ऐसे प्लांट्स हैं जो हम सेव करके रख सकते हैं और हमारे समर में भी वो सेव हो जाते हैं और हमारे विंटर तक वो चलते हैं, जिनकी हम कटिंग्स लगा सकते हैं। उनमें सबसे पहला नाम हमारे क्रिसेंथेमम का आता है। तो बिल्कुल आप लोगों के, के पास भी क्रिसेंथेमम के बहुत सारे प्लांट्स होंगे, तो फटाफट से इनकी कटिंग्स जो है वो आप लगाना शुरू करिए। तो चलिए चलते हैं लिस्ट में दूसरे नंबर की ओर। दूसरे नंबर पे ये हमारे पॉम पॉम वाले डेलिया हैं। अगर आपके पास इनके प्लांट्स सेव हैं, आपके पास ये प्लांट्स हैं, तो इनकी भी आप कटिंग्स लगा सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत होते हैं, छोटे-छोटे से फ्लावर्स खिलते हैं, पर देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो डेलिया जो ये पॉम पॉम वैरायटी वाले हैं, इनकी कटिंग आप लगाइए और आगे आने वाला जो विंटर है वो बहुत ही खूबसूरत होने वाला है। तो चलिए अब चलते हैं लिस्ट में अपने तीसरे नंबर वाले प्लांट की ओर। और तीसरा जो प्लांट है वो भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और वो है हमारे इम्पेशंस। देखिए इम्पेशंस की भी कटिंग आप लगा सकते हैं, पीछे हमारे रखे हुए हैं इम्पेशंस और ये देखने में भी बहुत ही खूबसूरत होते हैं। छोटे-छोटे से फ्लावर होते हैं पर बहुत ही खूबसूरत होते हैं। इनकी कटिंग्स अगर आपके पास ये प्लांट सेव है तो इनकी भी कटिंग आप इस सीज़न लगाइए। तो चलिए लिस्ट में चलते हैं नेक्स्ट नंबर पे गजानिया की ओर। तो जो गजानिया के प्लांट्स हैं, ऐसे दो प्लांट्स होते हैं गजानिया और ये हमारे स्ट्रॉबेरी। ये दो प्लांट बाय रूट डिवीज़न आप डिवाइड कर सकते हैं और इनके कई प्लांट बना सकते हैं। नेक्स्ट नंबर पे हैं ये हमारे कार्नेशन। देखिए इनकी जो कंडीशन है ना थोड़ी, अ, नाजुक लग रही है क्योंकि ये बिल्कुल भीग से गए हैं बारिश में और थोड़े-थोड़े प्लांट ही बचे हैं हमारे, पर इनकी छोटी-छोटी सी कटिंग्स हम लगाएंगे और आगे जो आने वाला जो समय है उनमें ये ढेरों प्लांट बना सकते हैं हम इनके। छोटा सा ही प्लांट मेरा ये बचा हुआ है और उसमें एक फ्लावर भी आपको खिला हुआ नज़र आ रहा है, इस mansoon में ही ये खिला है। तो इस प्लांट की भी हम कटिंग लगाएंगे। और नेक्स्ट नंबर है हमारे कैलेंचोस का। देखिए कैलेंचोस की दो तीन वैरायटी मेरे पास है। एक तो ये वाली वैरायटी है जिसमें येलो येलो से फ्लावर खिलते हैं और इसके लीव्स आपको दिख रहे हैं ना थोड़े डिफरेंट हैं। इसके साथ ही जो, अ, मेरे पास और दूसरे प्लांट हैं उनमें हाइब्रिड वाले हैं और हमारे देसी वैरायटीज़ वाले कैलेंचोज हैं। ये देखिए सामने सा, ये सारे मैंने शेडी एरिया इनको प्रोवाइड कर दिया है क्योंकि बरसात में ये ख़राब हो जाते हैं और मैंने आप लोगों से शेयर भी किया हुआ है कि ऐसे कौन-कौन से प्लांट हैं जिनको आप सेव करके रख सकते हैं, बारिश के पानी से बचाना है आपको उन्हें, तो उनमें ये भी शामिल हैं। और ये देखिए बिल्कुल शेडी एरिया में मैंने इन सारे प्लांट्स की रखे हैं और इनकी कटिंग्स भी लगा दी है। आप देख रहे हैं छोटे-छोटे कटिंग्स मैंने इनकी लगा दी है। तो बिल्कुल आप लोग भी इनकी कटिंग्स लगाइए और भी मुझे इनकी बहुत सारी कैलेंचोज़ की कटिंग लगानी है, तो जब भी मैं इनकी कटिंग्स लगाऊंगी ना तो आप लोगों से ज़रूर शेयर करूंगी कि कैसे हम अपने कैलेंचोज़ की कटिंग लगाएं और उनसे ढेरों फ्लावरिंग पाएँ। तो ये सारी वैरायटीज़ जो कैलेंचोज़ की हैं, तीन वैरायटीज़ मेरे पास हैं कैलेंचोज़ की, वो हम लगाएंगे। नेक्स्ट नंबर है ये हमारे डेंथस का। देखिए बिल्कुल बारिश की वजह से इनके सारे फ्लावर जो हैं वो गल गए हैं, बिल्कुल कुमला से गए हैं। तो मेरे पास भी ये छः सात प्लांट बचे हुए हैं बिल्कुल ये डेंथस के, और इन डेंथस की भी कटिंग हम लगाएंगे। देखिए बिल्कुल बारिश की वजह से मुरझा गए हैं, तो इनकी छोटी छोटी ब्रांचेस आप ले लीजिए और इनकी भी कटिंग्स लगाइए। इस तरीके से आपको लेनी है सेमी वुड कटिंग और आपको इनकी छोटी छोटी कटिंग इनकी बहुत ही ईजिली चल जाती है। तो बस बिल्कुल इस mansoon आपको अपनी डेंथस की भी कटिंग लगानी है और ढेरों प्लांट बनाने अपने विंटर्स के लिए, ताकि आपके आगे आने वाला जो विंटर है वो बहुत ही खूबसूरत हो।
नंबर पे देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे डेलिया के जो बल्ब हमने सेव करके रखे हैं ना, इनकी भी देखिए छोटी छोटी सी नई नई सी ब्रांचेस निकलने लगी हैं और इनकी भी आप कटिंग्स लगा सकते हैं डेलिया की। और ये डेलिया के भी बहुत सारी प्लांट्स आपके जो हैं वो रेडी हो जाएंगे बाय कटिंग। तो जितने भी डेलिया के बल्ब आपने सेव करके रखे हैं उनमें नई नई जो ब्रांचेस निकल रही हैं उनको निकाल लगा के आप अपने कई सारे प्लांट्स बना सकते हैं। तो डेलिया की भी कटिंग आप फटाफट से लगाइए अपने विंटर सीजन के लिए। इसके बाद देखिए नेक्स्ट फ्रेंड है ये हमारा अजेलिया। देखिए अभी भी फ्लावरिंग हो रही है इसमें, ये देखिए फ्लावर्स, ये हमारे विंटर के ही प्लांट है उनमें देखिए दो फ्लावर बर्ड आया हुआ है। तो अजेलिया का प्लांट अगर आपका सेव है ना तो बिल्कुल अजेलिया की भी कटिंग आप लगा सकते हैं। ये देखिए मेरे पास ये दो अजेलिया के प्लांट हैं और इनमें भी देखिए फ्लावर बर्ड आया हुआ है। जैसे ही मौसम अच्छा होता है ना तो इनमें भी बर्डिंग जो है वो शुरू हो जाती है। तो ये अजेलिया के प्लांट की कटिंग आप बिल्कुल इस समय लगाइए और आपके भी इन ब्रांचेस से कई सारे प्लांट्स आप रेडी कर सकते हैं। देखिए थोड़ी सी थिक आपको इनकी ब्रांचेस लेनी होंगी कटिंग इसकी, और इनकी कटिंग्स आप फटाफट से लगा लीजिए। अगर अजेलिया है आपके पास तो अजेलिया के भी प्लांट्स आप बाय कटिंग बना सकते हैं अपने आने वाले विंटर्स के लिए। देखिए देखिए फ्रेंड्स, ये है हमारे जीरेनियम के प्लांट और इनमें भी देखिए न्यू ग्रोथ जो है स्टार्ट हो गई है जैसे ही बारिश का मौसम हुआ, और इनकी भी कटिंग आप बिल्कुल लगा सकते हैं इस मौसम में। और जीरेनियम के भी कई सारे प्लांट्स आप बना सकते हैं। तो जो भी जीरेनियम के प्लांट आपके सेव हों उनकी फटाफट से कटिंग लगा लीजिए और बारिश से थोड़ा सा आपको इसको बचा के रखना है, नहीं तो ये गल जाएगा। तो अगर आपने इसे डायरेक्ट बारिश में छोड़ा हुआ है तो थोड़ा सा शेडी एरिया प्रोवाइड कर दीजिए जहाँ ब्राइट लाइट मिले इसको, और थोड़ा सा ये घना हो जाए। और इनकी कटिंग्स जो है ना फटाफट से लगा लीजिए ताकि ये प्लांट डेड होने से पहले आपका कई सारा प्लांट जो है वो रेडी हो जाए।
आगे आने वाला जो विंटर है ना वो बहुत ही खूबसूरत होने वाला है। तो बाय कटिंग आप बहुत सारी प्लांट्स खूबसूरत से ग्रो कर सकते हैं विंटर के। तो जो प्लांट्स मैंने अभी आपको बताए हैं, लिस्ट शेयर की है, उनको फटाफट से ग्रो करिए बाय कटिंग और आपका भी विंटर जो है ना वो बहुत ही खूबसूरत होगा। तो चलिए इसी के साथ लेती हूँ आप लोगों से विदा, फिर मिलूंगी फ्रेंड्स नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ और कोई नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thanks for watching and happy gardening to all of you.